ये मत, सभी लोग आपके साथ हैं और भरोसा दिलाते हैं कि जहाँ तक भी होगा हम सबों के से सहयोग बन पाएगा, हम आपके साथ खड़े रहेंगे।
इतना ही हम चाहते हैं, सबसे हमारी विनती यही है, जो भी जानते हो उसके बारे में जो भी पता हो जिनको, जो भी हमारा सहयोग कर सकते हैं, सब लोगों से विनती है कि सब लोग हमारा सहयोग करके और बच्ची को ऊपर कर दें, इस बूढ़े को नई ज़िंदगी मिल जाएगी।
रोई
सब लोग आकर के हमसे हाल चाल लेते हैं, सब लोग मदद का आश्वासन देते हैं। हमको विश्वास है कि उनके सहयोग से हमारा कल्याण होगा। हम बूढ़े आदमी अस्सी पचासी के आदमी हम।
हम तो कहेंगे कि सब लोगों से आग्रह मेरा है कि किसी भी तरह से हमारी बेटी मिल जाए।
मीडिया में चल रहा है कि लड़की को बेच दिया गया है कहीं, चतुर्भुज जगह नाम है उसका वहाँ पे।
हाँ ये हमको भी मालूम है उसके बयान के तहत। अब वो यहाँ है कि कहीं बाहर सप्लाई कर दिया ये नहीं मालूम।
जब सब कुछ साक्ष्य है तो फिर भी बेल हो गया, लड़की का कोई पता भी नहीं चला और वो जेल से बाहर आ गए।
हाँ जबकि
नमस्कार, मैं चंदन कुमार गोरे, आप देख रहे हैं The Forward Times. अभी हम मुजफ्फरपुर में हैं और एक ऐसे घटना आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे कि आप सोशल मीडिया के माध्यम से देखे होंगे, रूह कांप जाएगा सुन करके कि nitish kumar जी और देश के प्रधानमंत्री जी कहते हैं ना कि बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। आप चैलेंज करते हैं क्या कि बेटी को पढ़ा करके देखो या बेटी को बचा करके देखो? बिहार में हर रोज कहीं ना कहीं महिलाओं के साथ जो दुर्व्यवहार हो रहा है ये किसी से छुपा नहीं है, लेकिन मुजफ्फरपुर में एक ऐसी घटना है, कुछ मजबूरियां हैं जो कि हम कुछ नहीं ज़्यादा बोल के बता सकते हैं आपको, लेकिन कुछ ऐसी मजबूरियां जो बताना पड़ेगा हमको, हम बताने का प्रयास करेंगे। और एक लड़की मुजफ्फरपुर की है जो कि एक सोनू सहनी नाम का व्यक्ति है जो अपहरण करके उसको बेच देता है कहीं जा करके। उसको छुड़ाने के लिए एक माँ कई महीनों से लगातार प्रयास कर रही थी, लेकिन सफल नहीं होने के बाद कुछ सामाजिक संगठन के लोग, कुछ राजनीतिक लोग का सहयोग मिला तो कुछ उम्मीद जगा है। और जितने भी बिहार में सोशल मीडिया के माध्यम से चल रहे हैं, अगर सबों का सहयोग होगा ना तो निश्चित है कि इनकी बेटी वापस मिलेगी। और इनसे जानने का प्रयास करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम कुमारी रश्मि हुआ।
कैसे घटना हो गया था ये सब?
बारह दिसंबर को सुबह में वो कॉलेज के लिए निकली थी, लेकिन कॉलेज नहीं पहुँची और वहीं से गायब है।
कौन सी कॉलेज जाती थी लड़की?
L N Mishra MBA college.
क्या चीज़ की तैयारी करती?
MBA की।
MBA की। MBA की छात्रा है, सोच लीजिए। nitish kumar जी MBA की छात्रा है और कितना महीना हो गया है?
सात महीना से ऊपर हुआ।
प्रशासन की तरफ से क्या व्यवस्था रहा?
प्रशासन प्रशासन कहीं कुछ नहीं, सब हाथ पे हाथ धर के बैठी हुई है।
मिले होंगे बड़े पदाधिकारी से तो क्या बोलते?
बोले कि बीस तारीख को आपकी बेटी को देंगे, लड़की को हाजिर कर देंगे बीस मई को, लेकिन बीस जुलाई भी निकल गया, अभी तक वो घर नहीं आई।
कितना महीना पहले घटना हुआ है?
कौन सा?
नहीं, जब से लड़की लापता है कितना महीना हो गया है?
सात माह से ऊपर हुआ।
सात माह से ऊपर हो गया है।
हाँ, सात माह से ऊपर हुआ।
कौन कौन से पदाधिकारी से मिले हैं अभी तक?
हम मिले एसपी से, आईजी से, डीएसपी से, टाउन एसपी से और आयोग में भी मिले और हमारा court Patna high court case Patna high court में भी चल रहा है और यहाँ भी था, जिसमें कि दोनों लड़की को आज बेल मिल गया है।
वो दो लड़की कौन थी?
अर्चना पांडे और ज्योति गुप्ता।
ये दोनों लड़की का क्या मतलब कि आपके लड़की के साथ क्या मैटर था?
फेसबुक चैटिंग से दोनों का निकला है।
यानी उन दोनों लड़की से आपके लड़की का दोस्ती था?
नहीं, दोस्ती नहीं था। फेसबुक चैटिंग के ज़रिए इन दोनों की बातचीत हुई और इसी में लगता है ये लोग, क्योंकि मेरी बेटी सर्विस के प्रति बहुत सजग थी, किसी तरह से हमको सर्विस मिले। हमको लगता है कि सर्विस के झांसे में ही ये लोग उसको बरगला करके ले गया, जो कि घर में किसी को बोली नहीं।
यानी कि उन दोनों के ऊपर भी आप एफआईआर करवाए थे। लड़की लापता होने में उन दोनों लड़कियों का योगदान है।
हाँ, और सोनू सहनी के कहने पर सोनू सहनी क्या करता था कि लड़की का मोबाइल नंबर ऊपर कर कर के इन दोनों को देता था और कहता था कि इन लड़कियों से बात करो और हमसे बात करवाओ, और उसी बात क्रम में ये लोग उसको फंसा करके ले गया।
मतलब नौकरी का झांसा देना एकदम।
हाँ, नौकरी का झांसा दे करके, क्योंकि नौकरी के लिए बहुत बेचैन रहती थी।
तो कोर्ट में जब मैटर गया कितना दिन के बाद?
कोर्ट में आपको हमको लगता है कि एक डेढ़ माह हो गया।
इतना दिन से प्रशासन से सिर्फ गुहार लगा रहे थे।
हाँ हाँ, अकेला दिसंबर बारह दिसंबर शाम में एफआईआर वगैरह चालू हुआ, सुबह में निकली है, शाम में चालू हुआ और मार्च तक अकेले हम दौड़ते रह गए, सबको कहते रह गए। तीन जगह का लगभग एक जगह हम शुक्ला जी के पेट्रोल पंप पर खुलवा करके देखे, और उसके बाद जो हम बोले उनको खोलने के लिए, लड़का को भी हम बुला दिए और कहते रह गया वो लड़का कि मैम आप खड़ा रहिए और हम सीसीटीवी खोलेंगे। संवेदना से नहीं नहीं खोली, नहीं जाके खड़ा हुई और अंत में लड़का चला गया। गरीब घर का लड़का है, मान लीजिए हम उसको नहीं कुछ करेंगे, कल कोई उसका क्रिमिनल होगा उसको मार देगा। डर से वो बेचारा नहीं खोला।
और पेट्रोल और जगह के सीसीटीवी कैमरे के पास गए होंगे।
कह तो रहे कि भगवानपुर चौक का मेन चौक का कह रहे थे कि आप खोलिए और उसी में पता चल जाएगा, लेकिन जब एक माह के बाद खोला गया है मेन ब्रांच से तो तीन स्कॉर्पियो निकला है, ऑटो से ओझल हुआ है और तीन स्कॉर्पियो निकला है, उसी में किसी न किसी में उसको ले गया है। यह अभी पेन ड्राइव में, थाना में ही पेन ड्राइव है, उसमें क्लियर है। लेकिन यह सारा गड़बड़ी आईओ के गड़बड़ी से हुआ है।
यानी केस के जो जब एफआईआर करवाए थे केस के आईओ जो थे।
हाँ, महिला है और वो हो सकता है जाति को लेकर के चाहे जैसे भी, लेकिन उसी के गड़बड़ी से अभी तक ये गड़बड़ी हुई।
आईओ कौन सी जाति की थी?
हरिजन।
अच्छा, यानी गुप्ता के सपोर्ट में, वो जो लड़की गुप्ता थी उसके सहनी के सपोर्ट में, जो सोनू सहनी है।
हाँ,
और जब वहाँ से आईओ से मिले, एफआईआर करवाए, फिर एसपी साहब से मिले, तो एसपी साहब इतना दिन तक आश्वासन देते रह गए।
केवल कहते रह गए। लास्ट में तो बोले कि आपकी लड़की को ला करके दे देंगे बीस तारीख को, लेकिन मई बीस को बोले देंगे, आज जुलाई बीस पार कर गया है।
कितने लोगों पे एफआईआर किए हैं?
एफआईआर हमने किसी पर नहीं किया, इसलिए कि हमको इसकी जानकारी थी ही नहीं। यह रिपोर्ट पुलिस की तरफ से है।
अच्छा, एफआईआर पुलिस की तरफ से ही किया गया है।
एफआईआर मेरे पिताजी किए थे, मेरे हस्बैंड के ये पर कि हो सकता है वो ले गए हों, लेकिन वह मतलब कि वहाँ ना होकर के ये सारा रिपोर्ट पुलिस का है, मोबाइल के चैटिंग से निकाला गया है सारा।
अच्छा, यानी पुलिस का मानना है कि उन तीनों लोगों का इसमें हाथ है, हाँ। लेकिन फिर भी आज तक हाथ खाली है। हाँ। गिरफ्तारी हुई है किसी की?
अर्चना और ज्योति की गिरफ्तारी हुई थी, जो कि आज उसका बेल हो गया है।
तो जब सब कुछ साक्ष्य है तो फिर भी बेल हो गया, लड़की का कोई पता भी नहीं चला और वो जेल से बाहर आ गए।
हाँ, जबकि इसका अर्चना पांडे का स्टेटमेंट देखा गया था, सारा कुछ उसमें वो साफ साफ लिखी थी। ज्योति गुप्ता का मोबाइल भी सीज किया गया, लेकिन उसके कॉल डिटेल्स को नहीं खंगाला गया। नहीं खंगालने की वजह से और सोनू के कॉल डिटेल्स को नहीं खंगालने की वजह से यह सारा ठप पड़ गया।
मतलब एक्स्ट्रा में कुछ साक्ष्य नहीं मिल पाया।
कुछ नहीं।
तो सोनू सोनू भी गिरफ्तार हुआ है?
सोनू को आश्चर्य की बात है कि किसी भी केस में अगर जो ये होता है, मर्डर केस में भी सुनते हैं कि 24 घंटा पर आदमी छोड़ देता है उसको, लेकिन किस आधार पर पुलिस उसको अरेस्ट की और चार दिन के बाद छोड़ दी, ये हमको समझ में नहीं आता है।
यानी कि सोनू को गिरफ्तार किया जाता है और चार दिन तक उसको अपने कस्टडी में रखते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं।
हाँ उसको उसके बाद छोड़ दिए।
उसके बाद सोनू आज तक गिरफ्तार नहीं हो पाए।
नहीं।
तो कोर्ट में तो केस सोनू के ऊपर भी चलता होगा।
नहीं, उस पर कुछ नहीं है, अभी केवल अर्चना और ज्योति दोनों पर ही था।
देख लीजिए nitish kumar जी, आपके प्रशासन के करतूत कहें या आपके लापरवाही का नमूना दिखाएं कि प्रशासन को सब कुछ पता चल जाता है कि कौन-कौन इसमें शामिल हैं, लेकिन फिर भी वो दिखाने मतलब कि और भी जो उसमें है लोग, उनको नहीं दिखाने का प्रयास करते हैं, छुपाने का प्रयास करते हैं। अब ये किस कैसे लोगों का दबाव है या किनका है, ये तो आप ही nitish kumar जी जानते होंगे कि इतना बड़ा घटना हो जाए और आपके पुलिस वहाँ तक पहुँच नहीं पाती है। बिहार पुलिस का नाम तो पूरे देश में चलता है कि बिहार के पुलिस अच्छे अच्छे अपराधी को पकड़ के लाते हैं। फिर सोनू एक आम व्यक्ति जो कि एक लड़की को अपहरण करके बेच दे, देता है और उसे प्रशासन पकड़ नहीं पाता है, सबूत नहीं इकट्ठा कर पाता है। एसपी साहब आपको आश्वासन दिए थे कि हम 20 तारीख तक ला देंगे, तो एसपी साहब क्या बोले?
हाँ।
और
और ये जानकारी हमको नहीं।
उनको पता है कि लड़की जीवित है या नहीं है?
जीवित नहीं है तो वो कैसे कह दिए कि हम बीस तारीख को ला के देंगे? अगर नहीं उनको मालूम है कि लड़की जीवित है तो कैसे बोल दिए कि हम बीस तारीख को ला के देंगे?
अच्छा, एसपी साहब आपके सामने, सब लोगों के सामने कबूले हैं कि हम 20 तारीख को ला के देंगे?
हाँ हाँ हाँ, पूरा हमारे सामाजिक संगठन के सामने कबूल किया है, जितने भी लोग थे।
सबके सामने कबूले हैं।
हाँ, सबके सामने बोले हैं कि बीस तारीख को हम लड़की को ला के देंगे।
लड़की के आप कौन हैं?
हम माँ।
अच्छा, आप माता जी हैं उनके। तो क्या लगता है कि प्रशासन ने लड़की ढूंढ ला पाएगी या नहीं?
पता नहीं अब क्या करेगी नहीं करेगी। देख लो।
क्या कहते हैं और बिहार सरकार जो इस वीडियो को देखेंगे, प्रशासनिक लोग देखेंगे, उनको क्या कहिएगा?
हम तो कहेंगे कि सब लोगों से आग्रह मेरा है कि किसी भी तरह से हमारी बेटी मिल जाए।
आपको पता है कि लड़की कहाँ है, नहीं है?
नहीं।
मीडिया में चल रहा है कि लड़की को बेच दिया गया है कहीं, चतुर्भुज जगह नाम है उसका वहाँ पे।
हाँ, ये हमको भी मालूम है उसके बयान के तहत। अब वो यहाँ है कि कहीं बाहर सप्लाई कर दिया, ये नहीं मालूम।
उनके नाना जी भी हमारे साथ हैं, उनसे भी हम बात करने का प्रयास करेंगे। हमारे साथ हैं और इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे कि मामला अभी तक कहाँ पहुँचा है, कौन-कौन लोग सहयोग करने के लिए आए हैं, कौन-कौन लोग मदद के लिए आगे आए हैं आपके।
यहाँ के जो संगठन के लोग हैं भूहित वाले, वे आए हैं।
थोड़ा जोर से बोलिए।
संगठन के लोग हैं भूहित वाले, वे लोग मदद कर रहे हैं। फिर हमारे पप्पू यादव जी हमारे, वो भी आए थे, उनके लोग मदद कर रहे हैं। सभी जो हमारे अपने हैं, जिनको सब लोग को दुख होता है, सब लोग आ कर के हमसे हाल चाल लेते हैं, सब लोग मदद का आश्वासन देते हैं। हमको विश्वास है कि उनके सहयोग से हमारा कल्याण होगा। हम बूढ़े आदमी, अस्सी पचासी के आदमी, हम चलना फिरना हमारा कम बंद हो गया है। जो काम करते हैं हमारी बेटी ही करती है, हम कुछ नहीं करते हैं। केवल हमारी हमारी जो नतनी है, हमारी नतनी यहीं पर L N Mishra M B A first semester में पढ़ती थी, उसका इम्तहान चल रहा था। और शनिवार को इम्तहान ही देने गई थी, फिर रविवार पड़ता था, सोमवार को फिर इम्तहान था, सोमवार को बारह तारीख था। वह जब तीन बजे पहले आते थे डेढ़ बजे के आसपास, उस दिन तीन बजे जब नहीं आई तो हम लोग को छटपटी हुई, तो हम दौड़े दौड़े गए जा कर के शाम को हमने जा कर के थाने में इंफॉर्मेशन दिया। और इन्फॉर्मेशन देने के बाद बारह तारीख को, बारह बारह को, बारह बारह को हमने यह किया, बाईस को, बारह बारह बाईस को, और तब तो हमने आपको सोलह को एफ आई आर किया और तब से कार्रवाई हो रही है, लेकिन अभी तक कुछ हुआ नहीं। जो अपने लोग हैं जिनको चिंता है, वे सारे लोग परिश्रम मेहनत कर रहे हैं। हम सब लोगों से ही विनती करते हैं कि सब लोग शांतिपूर्वक इत्मीनान से बच्ची को खोजें, कहीं कोई इस तरह के अनारकी नहीं हो जिसे कोई क्षति हो, कहीं कोई बहुत आतंक फैले, यह सब बात नहीं होनी चाहिए। हमने तो अपनी नतनी को गंवा ही दिया और हम कुछ लॉस करना नहीं चाहते, इतना ही हम चाहते हैं। सबसे हमारी विनती यही है, जो भी जानते हो उसके बारे में जो भी पता हो जिनको, जो भी हमारा सहयोग कर सकते हैं, सब लोगों से विनती है कि सब लोग हमारा सहयोग करके हमारी बच्ची को ऊपर कर दें, इस बूढ़े को नई जिंदगी मिल जाएगी।
रोइए मत, सभी लोग आपके साथ हैं और भरोसा दिलाते हैं कि जहां तक भी होगा हम सबों के से सहयोग बन पाएगा, हम आपके साथ खड़े रहेंगे। जहां तक चाहे जिस तरह से करना पड़े हम सब आपके साथ खड़े रहेंगे और मदद करेंगे। आप घबराइए नहीं। कई सामाजिक संगठन और कई पप्पू यादव जैसे पप्पू यादव भी यहाँ पर आए, आश्वासन देकर गए हैं और बोले हैं कि बहुत जल्द ही धरना प्रदर्शन करेंगे और जैसे भी होगा लड़की को वापस लाने के लिए और nitish kumar के इस कुकर्म को दिखा पूरा बिहार देखेगा कि देखिए बिहार में महिलाएं सुरक्षित नहीं है। आप देश के प्रधानमंत्री बनने चल गए, हमरे बिहार का तो हालात देख लीजिए कि क्या बना के रख दिया आप अपने कुर्सी के प्यार में। चिंता नहीं कीजिए, पप्पू यादव जी भरोसा दिलाए हैं आपको और जैसा बता रहे थे कि कि पप्पू यादव जी से इनका अपना घरौआ संबंध है।
समझते बचपन बचपन से ही हमारे भैया हमारे भैया भी अमेरिका में रहते हैं, वो वही हमको पढ़ाए लिखाए, हमको प्रोफेसर बनाए, आज भी हमको सहयोग करते हैं। इधर ही आए थे, दो ढाई महीना हो रहा है। हम तो जाने लायक नहीं थे, नहीं तो जाते भेंट करने, भेंट नहीं कर सके।
सुन रहे थे जो ये आंसू बह रहा है, सभी सामाजिक संगठन और राजनीतिक लोगों का कहना है कि एक एक चीज का हिसाब लेंगे बिहार सरकार और अपने प्रशासन से कहे कि लड़की जहां भी हो जल्द से जल्द उपलब्ध कराया जाए। आगे भी अपडेट जो भी होगा हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे, हर रोज अपडेट हम देने का प्रयास करेंगे। आप जुड़े रहें मेरे साथ। धन्यवाद।